Hello students, आज हम लोग बात करेंगे find the sum of the first n natural number. आज हम लोग क्या, क्या करते हैं कि एक Python प्रोग्राम डेवलप करते हैं और उसका ऑब्जेक्टिव क्या है प्रो, प्रोग्राम का। सिंपली इसको हम लिखते हैं कि से एग्जाम्पल क्या है हमारे पास ऑब्जेक्टिव, हमें एक Python प्रोग्राम बनाना है to find the sum of the first n natural numbers। मतलब कि n natural numbers का हमें प्रोग्राम बनाना है, उसमें हम n की वैल्यू जो भी इनपुट करेंगे, मान लीजिए हमने टेन इनपुट किया तो फर्स्ट टेन नेचुरल नंबर का सम आ जाए, फाइव इनपुट किया फर्स्ट फाइव नेचुरल नंबर का सम आ जाए, टू हंड्रेड इनपुट किया तो first two hundred natural numbers का सम हमें कैलकुलेट करना है। तो देखिए अब इस प्रोग्राम को कैसे बनाएंगे उसको देखिए। सबसे पहले तो क्या होगा कि सबसे पहले तो हमको फार्मूला पता होना चाहिए कि sum of n natural number का फार्मूला क्या होता है। तो वो तो मैथमेटिक्स के जो स्टूडेंट्स होंगे उनको पता होगा, जो नहीं भी होंगे वो भी जान लें कि the sum of first n number का फार्मूला ये होता है कि यहाँ पे हम लिखें the sum of first n numbers, ये फार्मूला होता है n into n plus one divided by two, this is the formula. ठीक, अब इसको क्या करना है, अब इसका हमें अपने प्रोग्राम में लिखना है। तो मान लीजिए अब हम यहाँ से प्रोग्राम लिखते हैं अपना, सपोज कीजिए, तो ये हमने लिखा, एक वेरिएबल लिया हमने एन एस टी आर, ठीक, is equal to हमने क्या लिखा, is equal to हमने लिखा इनपुट। ठीक है, अब कितने नंबर इनपुट करने हैं, तो ये N S T R equal to input लिखा हमने, और यहाँ पे हमने लिख दिया एन इक्वल टू, अब स्ट्रिंग को हम पहले इंटीजर बनाएंगे तो ऐसे हमने लिखा I N T, और यहाँ पे हमने लिख दिया एन एस टी आर। ठीक, अब उसके बाद हमने एक वेरिएबल लिया सम, और सम is equal to हमने लिख दिया n into n plus one divided by two. ठीक है, और इसको रिजल्ट को हमने यहाँ लिखा प्रिंट और सम। ठीक है, तो ये इस तरह से हम इस ये प्रोग्राम बना सकते हैं और इस तरह से हम इसको इसका सोर्स कोड लिख देंगे। अब इसमें क्या होगा कि देखिए, we now understand that input, ये जो इनपुट है आपका, will return a string which we need to convert to an integer. तो इससे क्या होगा, हमें एक स्ट्रिंग आएगा हमारे पास, उस स्ट्रिंग को हम इंटीजर में कन्वर्ट करेंगे ये सेकेंड लाइन से। ठीक, और फिर थर्ड लाइन में हम क्या करेंगे, ये थर्ड लाइन में हमने फार्मूला अप्लाई कर दिया, और फोर्थ लाइन में हमको ये रिजल्ट आ जाएगा। इसका मतलब अगर इसको हम एक टेस्ट डाटा लेते हैं, फॉर एग्जांपल मान लीजिए हमने कहा कि n is equal to ten, ठीक है, दस नंबरों का, पहले दस नंबरों का आप वो जो है हमको सम कैलकुलेट करके दीजिए। तो जब आप इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कराएंगे तो आपको स्क्रीन पे देखिए क्या आएगा। स्क्रीन पे सिंपली आपने आपने इनपुट क्या किया, आपने इनपुट किया टेन और स्क्रीन पे आपके आ जाएगा फिफ्टी फाइव पॉइंट ज़ीरो। ठीक, तो अब आउटपुट से देखिए एक चीज़ क्लियर है कि computation is reasonable but the sum is printed as a real number. तो कंप्यूटेशन तो इसने सही किया है। आप one plus two plus three ऐसे करके जाइए आप जो है फर्स्ट एन नेचुरल नंबर तक, तो ये टोटल तो फिफ्टी फाइव सही आ रहा है, लेकिन इसको फिफ्टी फाइव पॉइंट ज़ीरो मतलब ये रियल नंबर की तरह प्रिंट कर रहा है। और ये ऐसा क्यों कर रहा है? Because ये जो आपने डिवीजन ऑपरेटर यहाँ पे यूज़ हुआ, ये देखिए जो डिवीजन ऑपरेटर हुआ है n plus one by two, इसकी वजह से ये फ्लोटिंग पॉइंट डिवीजन यूज़ कर रहा है। अगर आपको इसको कन्वर्ट में, इसको इंटीजर में कन्वर्ट करना है इस फिफ्टी फाइव पॉइंट ज़ीरो को, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको प्रोग्राम में थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। आपको इस प्रोग्राम को फिर इस तरह कोडिंग करनी होगी। इसको आपको लिखना होगा, पहल, पहला आपने लिखा कि n equal to आपने लिखा इंटीजर, फिर आपने यहाँ लिखा इनपुट, ठीक है, ये नंबर इनपुट हो जाएगा। फिर आपने यहाँ सम कैलकुलेट किया, sum equal to n into n plus one by two, ठीक। उसके बाद क्या करेंगे आप, प्रिंट करेंगे, और प्रिंट आप डायरेक्ट नहीं करेंगे, आप प्रिंट करेंगे, यहाँ लिखेंगे इंटीजर और तब आप लिखेंगे सम, ठीक है। तो इस तरह से आप प्रिंट स्टेटमेंट देंगे। और ये ये तो तब हुआ जब इसको आप समझ लीजिए, इसको आप समझने के लिए मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे कि यूजिंग एक्सप्लिसिट कन्वर्जन। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यूजिंग एक्सप्लिसिट कन्वर्जन, ठीक है, एक्सप्लिसिट कन्वर्जन यूज कर रहा है तो हम इस तरह लिखेंगे। और मान लीजिए हम फॉर्मेट स्पेसिफायर अगर यूज करेंगे तो फिर हम इस तरह लिखेंगे प्रिंट, और यहाँ हम फॉर्मेट देंगे से डबल कोट्स माने हमने दिया परसेंटेज डी, और फिर हमने परसेंटेज लगा के लिख दिया सम। तो इस तरह देंगे तो ये हो जाएगा यूजिंग format specifier, ठीक है। तो दोनों में से किसी भी तरह आप दे देंगे तो आपका ये इंटीजर में आएगा। लेकिन दोनों में अंतर क्या होगा, दोनों में अंतर ये होगा, देखिए हम यहीं पे आउटपुट आपको लिख लिख दे रहे हैं ताकि यहीं पे आप सामने ही देख लीजिए। जब आप ये वाली लाइन देंगे, ये वाली, तो जो आउटपुट आएगा, ठीक है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और है कि ये तो मान लीजिए आपने एक्सप्लिसिट कन्वर्जन यूज़ कर लिया और फॉर्मेट स्पेसिफायर यूज़ कर लिया। एक तरीका और है इसको देने का कि यूजिंग इंटीजर डिवीजन। तो ये अभी ये दो दो तरीके जो हमने आपको बताया इसको होल्ड रखिए। तीसरा जो है वो है कि अगर हम इंटीजर डिवीजन को यूज़ करें, मतलब हम इस तरह लिखें sum equal to n into n plus one, ये डबल देखिए डबल लाइन स्लैश लाइन लगाया हमने बाई टू। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ using integer division, using integer division, ठीक है। और तब हम यहाँ लिख देंगे प्रिंट सम, ठीक। तो ये तीन तरीके हैं आपको इंटीजर लाने के लिए। अब इसमें क्या होगा कि देखिए line one reads the input string, converts it into a number and stores is it in variable n, ठीक है। Line two computes the sum which is by default a real value, आ गया। We print it in line three using the int function. अब देखिए यहाँ पे आपको लौटना पड़ेगा ये पिछले पेज पे कि यहाँ पे आइए, देखिए यहाँ से शुरू कर रहा है कि लाइन वन में हमने क्या किया, देखिए यहाँ से a in this manner, line one में हमने क्या किया कि reads the input string converts it into a number. तो ये इनपुट स्ट्रिंग को यहाँ से रीड किया और कन्वर्ट कर दिया नंबर एन में, ठीक। लाइन टू में क्या हुआ कि सम कैलकुलेट हो गया, लेकिन बाय डिफॉल्ट क्या हुआ, चूंकि डिवीजन ऑपरेटर यहाँ यूज हो रहा है तो ये रियल वैल्यू हुआ, ठीक। फिर लाइन थ्री में यहाँ पे हमने क्या किया कि we print it in line three using the int function. यहाँ पे हमने इंट फंक्शन करके यूज इसको प्रिंट किया तो क्या होगा कि ये आपका इंटीजर वैल्यू प्रिंट करेगा। नेक्स्ट लाइन में यहाँ पे आप देख लीजिए, there is also a format specifier percentage d to print the value as an integer. इससे भी क्या होगा, इंटीजर वैल्यू प्रिंट होगा, ठीक। उसके बाद एक और तरीका इंटीजर वैल्यू प्रिंट करने का यहाँ पे दिया है ये कि alternatively Python also provides an integer division operator. तो पाइथन ये ये जो आप यूज करते हैं डबल स्लैश, ये पाइथन में एक डिविजनल ऑपरेटर प्रोवाइड किया गया है, integer division integer division operator. तो इसका भी आप यूज़ करेंगे तो आपको इंटीजर वैल्यू ही कैलकुलेट होके सम में आएगी, फिर आप इसको डायरेक्ट प्रिंट कर सकते हैं। तो तीनों ही तरीके से आप जो है आपको जो रिजल्ट आएगा वो इंटीजर यानी पचपन आएगा। तो चाहे आप फॉर्मेट स्पेसिफायर यूज़ कीजिए, चाहे आप ये इंटीजर डिवीजन यूज़ कीजिए, और चाहे आप जो है एक्सप्लिसिट कन्वर्जन यूज़ कीजिए, तीनों मेथड से आप जो है इंटीजर वैल्यू आपको पचपन मिल जाएगी। क्लियर। अब इस प्रोग्राम से देखिए कुछ चीज़ें ये निकल के आई कि the program highlights multiple point. First, types can be interconvertible, मतलब जो डेटा टाइप होते हैं वो आप चाहें तो इंटीजर से फ्लोट में, फ्लोट से इंटीजर में, मतलब वाइसा वर्सा, उनको इंटरकन्वर्टेबल। तो जो डाटा टाइप्स होते हैं वो इंटरकन्वर्टेबल होते हैं, उनको आपस में एक दूसरे टाइप से चेंज कर सकते हैं। दूसरा पॉइंट क्या है, a variable does not have a fixed type, it can have values of different types at different points in the program. तो कोई भी वेरिएबल है तो उसका अपना कोई फिक्स टाइप नहीं होता। जैसे सम वेरिएबल है, इसमें आपने देखा तो कभी वो रियल मतलब रियल फ्लोट टाइप हो जा रहा है, कभी वो इंटीजर टाइप हो जा रहा है। तो वो एक ही प्रोग्राम में अलग अलग पॉइंट्स पे वो अलग अलग डेटा टाइप का हो सकता है। इसीलिए वेरिएबल को हम डिक्लेयर नहीं करते हैं python में कि वो इंटीजर टाइप है, फ्लोट टाइप है, रियल टाइप है, क्या है। उसके बाद इसलिए python में वेरिएबल को डिक्लेयर नहीं किया जाता है उसके टाइप को। नेक्स्ट क्या है, थर्ड पॉइंट कि जो हमने देखिए कमेंट लिखा हुआ है लाइन थ्री और लाइन फोर में, ठीक है, कि कमेंट मतलब जो देखिए जो लाइंस हमने लिखी हुई है हैश से जो स्टार्ट की हुई है, they are comment line. ये ये जो लाइंस हैं इसको हम ये these are comments line and these are comment line, ठीक। तो ये लाइन जो हमने हैश से स्टार्ट करके और एक ये, ठीक है, तो हैश से जब आप स्टार्ट करोगे तो इसका मतलब python में वो कमेंट लाइन है। जैसे सी में आप करते हो, सी में आप कमेंट लाइन ऐसे इसके और जो भी आपने लिखा है और यहाँ आप क्लोज कर देते हो तो ये कमेंट लाइन कहलाती है। python में जो लाइन आप हैश से स्टार्ट करके आप लिखोगे that is comment line. तो इसमें क्या होता है कि comments are for improving the readability of the program and are not executed. वो तो आप जानते हैं कमेंट लाइन एग्जीक्यूट नहीं होती है, केवल वो बेटर डॉक्यूमेंटेशन के लिए, बेटर रीडेबिलिटी के लिए प्रोग्राम में यूज़ की जाती है। Multi line comments in Python are often written using triple quotes. तो अगर मान लीजिए आपको कमेंट लाइन देनी है और वो लाइन जो है मल्टी मल्टी लाइन्स है, मतलब एक लाइन ही दो तीन लाइन का कमेंट है, तो फिर उसको हम ट्रिपल कोट्स में करके देते हैं। So this was all about this program. I hope कि इससे काफ़ी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी, ठीक है। अगर इसके रिगार्डिंग कोई डाउट्स या कन्फ्यूज़न है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए, और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.